मेरे प्यारे बच्चों, आप सभी को नमस्कार। क्या हाल है आप सभी के? उम्मीद है आप ठीक ठाक होंगे, मस्त होंगे, बढ़िया होंगे। मेरे नन्हे मुन्ने बच्चों, आप सभी का स्वागत है मेरी इस क्लास में। मेरे प्यारे बच्चों, आज मेरा नया बैच स्टार्ट हुआ है सात फरवरी को, और ये जो मेरा बैच है ये मेरे प्यारे बच्चों careerwill app पर मेरा स्टार्ट हुआ है बैच। इस बैच की जो ये पहली क्लास है, मैं ये यूट्यूब पर भी लाइव ले रहा हूँ। पहली नहीं, काफ़ी सारी क्लासें यूट्यूब पर भी लाइव रखूँगा और बैच में भी लाइव रहेगी, ताकि जितने भी बच्चे पढ़ने वाले हैं उनको इन क्लासेस का फायदा हो सके। मेरे प्यारे बच्चों, मेरा ऐसा सदैव से मानना रहा है कि जब भी हम किसी बैच को स्टार्ट करें तो उसकी स्टार्टिंग में कुछ ऐसी छोटी छोटी चीजें हमें करानी चाहिए जिससे बच्चों को आने वाले समय में उसका लंबा फायदा मिले। मेरे प्यारे बच्चों, आज मैं आपको CALCULATION की बारीकियों से रूबरू कराऊंगा। मैं आपको CALCULATION की छोटी छोटी बातें बताऊंगा, वो बातें जो आपके एग्जाम में सीधे सीधे यूज होनी है। तो मेरे नन्हे मुन्ने बच्चों, ये क्लास मेरे यूट्यूब चैनल पर भी लाइव है, maths by Rakesh Yadav sir, और मेरे careerwill app पर भी मेरे बैच में ये क्लास लाइव है। आप दोनों जगह इस क्लास को देख रहे हैं। आप सभी का इस क्लास में स्वागत है। मेरे बच्चों, मैं आप सबके कमेंट पढ़ूंगा। आप सबने क्या करना है, इस क्लास को फ्रूटफुल बनाने के लिए एक रफ कॉपी पेन लेना है। जो मैं समझा रहा हूं उसे समझना है। जो सवाल मैं आपसे करूं, सवालों का मुझे जल्दी जल्दी से आंसर करना और कुछ नहीं। चलिए मदमस्त हो जाइए, और जो बच्चा सबसे बढ़िया कमेंट करेगा, सबसे जल्दी आंसर देगा, उसका मैं नाम लूंगा। दूसरा, <clears throat> हर एक बच्चे ने अगर सबको ये वीडियो पसंद आ रही है, ये क्लास पसंद आ रही है, तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना। आइए मेरे नन्हे मुन्ने बच्चों, आज हम पढ़ रहे हैं CALCULATION, और CALCULATION में सबसे अहम हिस्सा होता है स्क्वायर। स्क्वायर को हिंदी में कहते हैं वर्ग। स्पेलिंग मिस्टेक पे मत जाना, वर्ग। मेरे प्यारे बच्चों, किसी भी संख्या का वर्ग निकालना है तो इसे मैं तीन टुकड़ों में बांटता हूं। तीन तरीके होते हैं वर्ग निकालने के। पहला तरीका है बेस हंड्रेड लेके। ये बेस हंड्रेड लेके कैसे होता है, ये कहानी समझा रहा हूं। ये पहला तरीका है। दूसरा तरीका है मेरे बच्चे कि हम सीधे सीधे फार्मूले पे जाएं, ए बी सी जितने भी डिजिट हैं उसके अकॉर्डिंग एक तरीका तैयार करें। और तीसरा होता है सम लॉजिक। कुछ लॉजिक होते हैं, कुछ ट्रिक्स होती हैं जो अलग अलग वैरायटीज पे अलग अलग तरीके से डिफाइन होती हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों, हम इन्हीं सारी चीजों पे आज आपके साथ चर्चा करने जा रहे हैं। आज की क्लास के बाद स्क्वायर नाम की बीमारी आपके जीवन से हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी। मैं ये जरूर मानता हूं पढ़ाने से पहले कि आप में यहां जितने भी बच्चे बैठे हुए हैं इन क्लासों में जो देख रहे हैं लाइव, इन सबको एक से लेके दस तक के वर्ग सभी को याद होंगे, ऐसा मैं मान के ही आगे बढ़ रहा हूं। तो आइए मेरे दोस्तों, मैं सबसे पहले चर्चा कर रहा हूं आपके साथ।
तो बेस हंड्रेड पे चर्चा करते हैं मेरे बच्चे सबसे पहले। आइए मेरे बच्चों, मान लीजिए मैं आपसे पूछ रहा हूं भाई 105 का वर्ग बताइए क्या हो। बेस हंड्रेड ले रहा हूं, बेस हंड्रेड का मतलब मैं जो भी CALCULATION करूंगा वो सौ को ही सच मानते हुए करूंगा। तो मेरे बच्चे आप सबसे पहले क्या काम करेंगे, आप ये देखिए कि ये सौ से कितना बड़ा है। तो आप कहेंगे सर ये सौ से पांच बड़ा है, तो पांच का वर्ग लिखेंगे मेरे बच्चे पच्चीस, और जो भी आप वर्ग लिखेंगे वो दो ही अंकों में लिखना है, ठीक है जी। अब ये सौ से कितना बड़ा था, पांच, तो पांच का डबल करो तो पांच का डबल दस, सौ में दस जोड़ोगे एक सौ दस, तो आंसर आएगा एक सौ दस पच्चीस। समझ रहे हैं? एक में कहां समझ आएगा, आठ दस में समझाऊंगा भाई। मैं आपसे पूछूं एक सौ तीन का वर्ग बताइए, तो आप ये देखिए सौ से कितना ज्यादा है, तीन ज्यादा है। तो मैंने कहा था कि तीन जितना ज्यादा उसका वर्ग करो, तीन का वर्ग नौ, दो अंकों में लिख दो। फिर तीन का डबल करो, तीन का डबल कितना हुआ मेरे बच्चे, छह, सौ में छह जोड़ दो एक सौ छह। मेरे बच्चे मैं आपसे कहूं एक सौ आठ का वर्ग बताइए, तो आप ये देखिए सौ से कितना ज्यादा है मेरे बच्चों, आठ ज्यादा है, तो आठ का वर्ग चौसठ, दो अंकों में लिखना। अब आठ का डबल करोगे सोलह, सौ में सोलह जोड़ा एक सौ सोलह। मेरे बच्चे मैं आपसे कह रहा हूं एक सौ बारह का वर्ग बताओ, तो आप ये देखिए ये सौ से कितना ज्यादा है, तो आप कहेंगे सर ये बारह ही ज्यादा है सर, तो बारह का वर्ग एक सौ चवालीस, हासिल एक आ गए, जो एक एक्स्ट्रा है, क्योंकि हमें जितना सौ से ज्यादा है उसका वर्ग करके दो ही डिजिट में लिखना है। अगर दो से कम डिजिट है तो जीरो लगा के दो बनाओ, और ज्यादा है तो एक कैरी फॉरवर्ड करा देंगे। अब मेरे बच्चे बारह का डबल करेंगे चौबीस, सौ में चौबीस जोड़ा एक सौ चौबीस, लेकिन होगा क्या कि ये एक हासिल जो थी ये भी इसमें जोड़नी होगी, तो एक सौ चौबीस और एक एक सौ पच्चीस। धीरे धीरे समझाऊंगा, चिंता मत करो। मैं कहूं मेरे भाई एक सौ नौ का वर्ग बताओ, तो ये बताओ नौ का वर्ग कितना हुआ, इक्यासी, बहुत सुंदर। सौ से कितना ज्यादा था, नौ, नौ का वर्ग इक्यासी, दो अंकों में लिख दिया। अब नौ का डबल अट्ठारह, सौ में अट्ठारह जोड़ा एक सौ अट्ठारह इक्यासी। मेरे भाई एक सौ ग्यारह का वर्ग बताओ, तो आप ये देखेंगे कि सर सौ से कितना ज्यादा, ग्यारह, ग्यारह का वर्ग एक सौ इक्कीस, तो सिर्फ दो अंकों में लिखना है, दो एक में, एक हासिल आ गया। अब ग्यारह का डबल बाईस, सौ में बाईस जोड़ा एक सौ बाईस, और एक ये वाला हासिल तो एक सौ तेईस, तो आंसर होगा एक सौ तेईस इक्कीस। मेरे बच्चों मैं आपको कहूं कि भाई मुझे बताओ एक सौ चार का वर्ग बताओ क्या होगा, तो आप कहोगे सौ से कितना ज्यादा सर, चार, तो चार का वर्ग कितना हुआ, सोलह।
हाँ जी, और कितना ज्यादा था? चार, तो चार का डबल आठ, सौ में आठ जोड़ा एक सौ आठ, तो आंसर आया एक सौ आठ सोलह। हाँ है ना। मैं कहूं मेरे भाई एक सौ सात का वर्ग बताओ, तो आपने देखना है सौ से कितना ज्यादा है, सात, सात का वर्ग उनचास, बहुत बढ़िया। कितना ज्यादा था? सात, तो सात का डबल चौदह, सौ में चौदह जोड़ा एक सौ चौदह, बहुत बढ़िया। मेरे भाई मैं आपसे कहूं एक सौ दस का वर्ग बताओ, तो आप ये बताओ सौ से कितना ज्यादा है? दस, दस का वर्ग सौ, लेकिन दो ही अंकों में आंसर देना है, तो दो जीरो हासिल एक। अब दस का डबल बीस, सौ में बीस जोड़ा एक सौ बीस और एक ये वाला हासिल तो एक सौ इक्कीस, तो आंसर आएगा एक सौ इक्कीस डबल जीरो। मेरे बच्चे मैं आपसे पूछूं एक सौ तेरह का वर्ग बताओ, तो आप ये बताओ सौ से कितना ज्यादा है? तेरह। अब तेरह का वर्ग कितना होता है मेरे बच्चे? वन सिक्सटी नाइन। तेरह का वर्ग कितना होता है? वन सिक्सटी नाइन। तो वन सिक्सटी नाइन, एक सौ उनहत्तर, वन सिक्सटी नाइन में सिर्फ सिक्स नाइन लिखो, दो ही डिजिट, बचा कितना? एक। अब तेरह का डबल छब्बीस, सौ में छब्बीस जोड़ा एक सौ छब्बीस और एक एक सौ सत्ताईस। समझे? मैं आपसे मेरे बच्चों कहूं कि भाई मुझे बताओ एक सौ चौदह का वर्ग कितना होगा, आपने बस खटाखट कमेंट करना है, आंसर बताना, बताइए। देखिए छोटी छोटी बातें बहुत काम आनी है। रोहित बहुत बढ़िया बेटा। तो ये बताइए चौदह का वर्ग कितना हुआ? एक सौ छियानवे। तो यहां लिखेंगे नौ छह, दो अंकों का एक हासिल करें। अब चौदह का डबल, क्योंकि सौ से चौदह ज्यादा था, फोर्टीन का डबल ट्वेंटी एट, अट्ठाईस और एक उनतीस, सौ में उनतीस जोड़ा एक सौ उनतीस। बहुत बढ़िया। मैं कहूं भाई एक सौ पंद्रह का वर्ग बताओ, आप कहोगे सौ से कितना ज्यादा? पंद्रह, पंद्रह का वर्ग दो सौ पच्चीस, हासिल आ गई दो। बहुत बढ़िया। पंद्रह का डबल मेरे बच्चे तीस, सौ में तीस जोड़ा एक सौ तीस और दो एक सौ बत्तीस। हाँ जी, सौ से कितना ज्यादा? सोलह, सोलह का वर्ग दो सौ छप्पन, हासिल आ गई दो। हाँ जी, अब सोलह का डबल बत्तीस, सौ में बत्तीस जोड़ा एक सौ बत्तीस और दो एक सौ चौंतीस, एक सौ चौंतीस छप्पन मेरा आंसर आ गया। मैं आपको कहूं एक सौ सत्रह का वर्ग बताइए, तो सत्रह का वर्ग two eighty nine, eighty nine लिखें, दो मेरे बच्चे हासिल आ गए। अब सत्रह का डबल चौंतीस, सौ में चौंतीस जोड़ेंगे एक सौ चौंतीस और दो एक सौ छत्तीस, तो ये मेरा आंसर आ गया। हाँ है ना मेरे भाई। मैं आपको कहूं एक सौ अट्ठारह का वर्ग बताओ, तो सौ से कितना बड़ा? अठारह, अठारह का वर्ग तीन सौ चौबीस, दो अंक हासिल तीन, अठारह का डबल छत्तीस, छत्तीस और तीन उनतालीस, सौ में उनतालीस जोड़ा एक सौ उनतालीस। बात यही है, अठारह सौ से अठारह ज़्यादा, अठारह का डबल छत्तीस, सौ में छत्तीस जोड़ा एक सौ छत्तीस और तीन एक सौ उनतालीस। कैसे भी घुमाओ, मैं आपसे कहूं एक सौ इक्कीस का वर्ग बताओ, अब आप कहेंगे हमें इक्कीस का वर्ग नहीं पता, कोई नहीं मैं बता रहा हूं सुन लो, थोड़ी देर में समझाऊंगा। मेरे बच्चे एक सौ इक्कीस का वर्ग निकाल रहे हो तो कितना ज्यादा, सौ से इक्कीस ज्यादा, तो इक्कीस का वर्ग कितना हुआ चार सौ इकतालीस, तो चार एक लिखोगे, चार हासिल। अब इक्कीस का डबल बयालीस, सौ में बयालीस जोड़ा एक सौ बयालीस, एक सौ बयालीस और चार एक सौ छियालीस, एक सौ छियालीस इकतालीस। हाँ जी, मैं आपको कहूँ एक सौ बाईस का वर्ग बताओ, तो मेरे बच्चों ये बताओ बाईस का वर्ग कितना हुआ चार सौ चौरासी, हासिल आ गई चार, दो डिजिट ले लिया। अब बाईस का डबल मेरे बच्चे चवालीस, सौ में चवालीस जोड़ा एक सौ चवालीस और चार एक सौ अड़तालीस, तो आंसर होगा एक सौ अड़तालीस चौरासी। हाँ है ना मेरे बच्चों, देखिए थोड़ी थोड़ी छोटी छोटी समझ है जो आपको करनी पड़ेगी, इसके बिना बात बनेगी नहीं। मैं आपसे पूछूं एक सौ उन्नीस का वर्ग बताओ, तो ये बताओ सौ से कितना ज्यादा मेरे बेटे उन्नीस, उन्नीस का वर्ग तीन सौ इकसठ, तीन हासिल आ गई। उन्नीस का डबल अड़तीस, अड़तीस और तीन मेरे बच्चे सर इकतालीस, एक सौ इकतालीस। चलो मेरे भाई ये बताओ एक सौ पच्चीस का वर्ग क्या होगा, तो सर ये बताओ सौ से कितना ज्यादा मेरे भाई पच्चीस ज्यादा, कितना ज्यादा मेरे भाई पच्चीस ज्यादा, तो पच्चीस का वर्ग मेरे बच्चे छह सौ पच्चीस, दो अंकों में लिखोगे, हासिल लिखेंगे छह। अब पच्चीस का डबल पचास, पचास में छह जोड़ा छप्पन, तो एक सौ छप्पन पच्चीस, ये मेरा आंसर आया। क्या आप मेरी बात को समझ पाए? हम बेस हंड्रेड लेके क्या समझ रहे हैं? हम ये समझने की कोशिश कर रहे हैं कि भाई सौ से जितनी बड़ी वैल्यू है उसका वर्ग करो, आखिरी दो डिजिट में लिखो, फिर जितनी बड़ी है उसका डबल करो, सौ में जोड़ो, अगर हासिल थी तो हासिल जोड़ो और कैलकुलेट करके रख दीजिए। सर पेपर में क्या है, डायरेक्ट आएंगे? बिल्कुल आएंगे। आप डायरेक्ट और इनडायरेक्ट पे क्यों ध्यान लगा रहे हो? आप इस बात पे ध्यान लगाओ ना कि मैं पढ़ा रहा हूं तो ये आपके काम का है, इसीलिए पढ़ा रहा हूं। आप बिल्कुल चिंता ना करें, जो आपके सिलेक्शन के लिए जरूरी केवल वही बात मैं बात आपसे मेरे बच्चे कर रहा हूं। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, अति सुंदर मोहन, रितिका, जबरदस्त बेटा, जबरदस्त। आइए आगे। अब मेरे बच्चों मैं बात कर रहा हूं कि सर मुझे बताइए इक्यानवे का वर्ग क्या होगा। सर आपने कहा बेस हंड्रेड ले लो, ले लेते हैं sir base hundred. Sir base hundred अगर लेते हैं तो सर ये सौ से कितना कम है? सर ये सौ से नौ कम है, तो नौ का वर्ग इक्यासी।
दो अंकों में लिख दिया। भाई पहले सौ से ज्यादा था तो ज्यादा ले रहे थे, इस बार कम है तो कम ले रहे हैं, इसमें क्या बुराई है। अब अब सर एक बात बताना, क्या बताऊं सर, ये कितना कम था? नौ, नौ का डबल करोगे अट्ठारह। इस बार सौ में से मेरे बच्चे अट्ठारह घटाना होगा। पिछली बार आप सौ में अट्ठारह जोड़ रहे थे, इस बार अट्ठारह घटाना होगा। सौ में से अट्ठारह घटाएंगे, बचेगा कितना मेरे बच्चे? बयासी, एटी टू। तो आंसर होगा eighty two eighty one, eight two eight one. मेरे बच्चों मैं आपसे कहूं, मुझे बताइए पिचानवे का वर्ग क्या होगा? तो ये बताइए सौ से कितना कम है? पांच, पांच का वर्ग मेरे बच्चे दो पांच, पांच का वर्ग दो पांच, बहुत बढ़िया शानदार, दो पांच, पांच का वर्ग दो पांच। अब मेरे बच्चे सौ से कितना कम था? पांच, पांच का डबल करोगे दस, पहले भी डबल कर रहे थे, दस, सौ में से दस गया नब्बे, तो आंसर आया नब्बे पच्चीस। विश्वास रखिए धीरे धीरे हर बच्चा पकड़ जाएगा बात को। मेरे बच्चों मैं आपसे कहूं तिरानवे का वर्ग बताओ, और कुछ याद नहीं करना, धीरे धीरे अपने आप याद हो जाएगा। मेरे बच्चे कितना कम है? सात कम है, सात का वर्ग उनचास। अब सर सात का डबल करो चौदह हुआ, तो सौ में से चौदह घटाएंगे कितना बचा? छियासी। तो सर आंसर आएगा छियासी उनचास। बहुत बढ़िया। सर ये बताइए अट्ठानवे का वर्ग क्या होगा? सर ये बताओ सौ से कितना कम है? दो, तो दो का वर्ग लिखना होगा तो सिर्फ जीरो चार लिखना होगा। दो का वर्ग लिखोगे तो क्या लिखोगे मेरे बच्चे? जीरो चार। दो का वर्ग जीरो चार। अब सौ में से दो कम था, दो का डबल करोगे चार घटाओ तो कितना आया सर? छियानवे। तो छियानवे सौ चार। सहमत हैं इस बात से मेरे भाई? अब मैं इसी कहानी को थोड़ा कैरी फॉरवर्ड पे लेके आता हूं। मैं कह रहा हूं कि भाई अट्ठासी का वर्ग बताओ, तो बेस हंड्रेड ले रहे हो। बेस हंड्रेड का मेरे दोस्तों मतलब ये है कि सौ के नजदीक के नंबर का निकाल रहे हैं। सारी चीजें समझा दूंगा, बस थोड़ी देर क्लास में रुके रहो। देखो सौ से कितना कम है सर? बारह कम है, बारह का वर्ग एक सौ चवालीस, एक हासिल आ गए। सौ से बारह कम, बारह का वर्ग एक सौ चवालीस, एक हासिल आ गए। अब सौ में से बारह का डबल घटाओ, बारह का डबल कितना हुआ? चौबीस। तो सौ में से चौबीस घटाओगे मेरे भाई कितना बचा? अबे रुक जा, छिहत्तर। देखिए कितना कम था? बारह, बारह का वर्ग एक सौ चौवालीस, दो अंकों में लिखा एक हासिल आ गए। फिर बारह का डबल चौबीस, सौ में से चौबीस घटाया छिहत्तर। अब छिहत्तर यहां लिखते हैं हम, लेकिन एक कैरी फॉरवर्ड भी तो था, तो 76 में मेरे बच्चों एक ये भी तो ऐड करेंगे तो आंसर आएगा seventy seven forty four, seven seven four four मेरा आंसर होगा। मेरे नन्हे मुन्ने बच्चों मुझे बताओ 85 का स्क्वायर क्या होगा? तो आप कहेंगे सर देखिए 85 है तो 100 से कितना कम? 15, 15 का वर्ग 225, लेकिन दो डिजिट में लिखना है तो दो कैरी फॉरवर्ड कर दिया। बहुत सुंदर, अति सुंदर। अब 15 का डबल 30, तो 100 में से 30 घटाओगे, 100 में 30 घटाया तो मेरे बच्चे आया 70।
भाई पंद्रह कम पंद्रह का डबल तीस, सौ में तीस गया सत्तर, सत्तर में दो जोड़ा बहत्तर। तो मेरे प्यारे बच्चों आंसर आया seven two two five, seven two two five मेरे बच्चे मेरा सही आंसर है। हाँ जी, मैं आपको कहूँ एटी नाइन का स्क्वायर बताओ, तो मेरे बेटा ये बताओ सौ से कितना कम है? सर ग्यारह कम है, ग्यारह का वर्ग सर एक सौ इक्कीस, हासिल एक। अब सौ में से क्या करना है मेरे बच्चे, ग्यारह कम था, ग्यारह का डबल बाईस, बाईस घटाओ, सौ में से बाईस घटाएंगे आएगा अठहत्तर, अठहत्तर में एक जोड़ेंगे उनासी, सेवेंटी नाइन। मेरे बच्चे CALCULATION एक दिन में किसी की ठीक नहीं होगी, लेकिन एक दिन सबकी ठीक हो जाएगी, विश्वास रखिए। मित्रों, मेरे बच्चों, बताओ एटी थ्री का स्क्वायर बताइए क्या होगा। देखता हूं कौन कमेंट करेगा, जो सबसे पहले कमेंट करेगा उसका नाम लूंगा। अभी नहीं, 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 मुझे बिल्कुल ठीक है संजय, सबसे पहले संजय डीपी वर्ल्ड, जी जी जी, दो बच्चों ने सबसे पहले आंसर किया। आइए एटी थ्री का स्क्वायर करेंगे तो सौ से कितना कम है मेरे बच्चे, सत्रह कम है, सौ से कितना कम है सत्रह, सत्रह का वर्ग दो सौ नवासी, दो सौ नवासी को लिखेंगे to eighty nine, eight nine लिखेंगे, दो हासिल लिखेंगे, सत्रह का डबल चौंतीस, सौ में से चौंतीस घटाएंगे, बचा कितना मेरे भाई छियासठ, छियासठ में दो जोड़ोगे अड़सठ, तो आंसर आएगा six eight eight nine. Answer होगा मेरे बच्चे सिक्स एट एट नाइन। हाँ है ना, मेरी बात समझे कि नहीं समझे? अब मेरे बच्चों मैं आपसे पूछ रहा हूं एटी सेवन का स्क्वायर बताओ। आप कहेंगे जी क्या दिक्कत है आपको, एटी सेवन सौ से कितना कम है तेरह, तेरह का वर्ग एक सौ उनहत्तर, एक हासिल आ गए, तेरह का डबल छब्बीस, तो सौ में से छब्बीस घटाएंगे तो यह आया मेरे प्यारे बच्चों चौहत्तर, चौहत्तर और एक पिचहत्तर, सेवन फाइव सिक्स नाइन मेरा आंसर है। बहुत बढ़िया, धीरे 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 सब समझ में आएगा, ऐसा कुछ है कि ना आए। हम भी वही रोटी खाते हैं, तुम भी वही खाते हो, तो ऐसा कैसे हो सकता ना आए। बताओ भाई सेवेंटी एट का स्क्वायर क्या होगा? तो सर ये बताओ सौ से कितना कम है? सर सौ से बाईस कम है, बाईस का वर्ग होता है चार सौ चौरासी, बाईस का वर्ग होता है चार सौ चौरासी। हाँ जी, देखो एक से पच्चीस तक के वर्ग तो हर हाल में याद कर लो, कंपटीशन की तैयारी बैठानी है हमको। तो मेरे बच्चे ये आया चार सौ चौरासी, चार सौ चौरासी में आखिरी दो शब्द लिखेंगे एट फोर, ठीक है जी, चार हासिल आ गया। अब कितना कम था मेरे बच्चे बाईस, तो सौ में से बाईस का डबल चवालीस घटाओ, तो सौ में से चवालीस घटाएंगे आएगा छप्पन, छप्पन और चार साठ, तो आंसर आएगा छह हजार चौरासी। हाँ जी मेरे बच्चों मुझे बताओ सेवेंटी फाइव का स्क्वायर, लॉजिकल में मैं और भी चीजें बताऊंगा, इन्हीं सवालों को और तरीकों से भी एक्सप्लेन करूंगा। धीरे धीरे हम अपने सारे तरीके मजबूत करेंगे। कितना कम है? 25, 25 का वर्ग 625। सर दो ही अंकों में लिखना है, 6 हासिल होगी, काटा मारो सर। अब अब सर 100 में से 25 का डबल हटा दो, 50, 100 में से 50 गया, कितना बचा? 50, और 6 हासिल 56, तो आंसर आया 5625। तो मेरे बच्चे मैंने बेस लिया 100 और 100 से मैंने समझाया कि छोटा बड़ा कैसे ढूंढते हैं। आपके मन में बहुत सारे सवाल आ रहे होंगे। देखिए एक अच्छा बच्चा वो होगा जो हर सवाल को पेशेंस से अपने पास रखेगा और सही वक्त पर उसे पूछेगा। आपके मन में आ रहा है जी 57 का स्क्वायर हो तो क्या करें, सब बताऊंगा। ऐसा है ही नहीं कि जो मैं पढ़ाऊं और उसमें फिर कुछ रह जाए, लेकिन वक्त दर वक्त स्टेप बाय स्टेप चीजें लेंगे। आइए मेरे दोस्त, बेस हमेशा ही 100 रहना है। ये जो ट्रिक आपको सिखाई है ये बेस 100 की सिखाई है। अगर बेस वेरी कर रहा है तो फिर कैसे करें कार्रवाई? आओ, जैसे मैं आपसे कहूं कि भाई मुझे बताओ 308 का वर्ग क्या हो, तो आप कहेंगे सर 100 बेस लेके तो नहीं बनेगी बात, यहां बेस क्या लेना होगा? 300 लेना होगा। सिर्फ समझना जो कह रहा हूं, यहां बेस 300 लेना होगा, ले लो कोई दिक्कत नहीं सर। कितना ज्यादा है 300 से? 8 ज्यादा, 8 का वर्ग 64, दो अंकों में रखना है, रख दिया सर, बिल्कुल ठीक है सर। सर अब कहानी क्या है वो समझना। क्या कहानी है सर कि यहां 300 से कितना ज्यादा था मेरे बच्चों, मेरी बात यहां तक समझे कि नहीं समझे अभी? 8 का वर्ग 64 क्या। अब मेरे बच्चे कितना था? 300 था, बेस हमने 300 लिया, कितना ज्यादा था? 8 ज्यादा, 8 का डबल किया 16, आंसर आया 316, 316 लिख दिया। लेकिन क्या ये ठीक किया? नहीं सर, गलत किया। क्यों गलत किया? गलत इसलिए किया क्योंकि सर ये बेस 300 लेते ना तब तक तो ये कहानी ठीक थी, लेकिन मतलब बेस 100 लेते तब तो ये कहानी ठीक थी, आपने ले लिया बेस 300, फिर तो सर गलत कर रहे हो। क्या गलती कर रहे हो कि एक्चुअल में जो ट्रिक आपने सीखी है उससे ये वैल्यू कितने गुना है? 3 गुना। कैसे पता चला सर? 300 आपने बेस लिया, एक्चुअल में होना चाहिए था 100, तो 100 से 300 का रेशियो देखोगे 3/1 यानी 3 गुना। तो इसका मतलब ऐसा करने पे जो भी आपका उत्तर आया उसे 3 से गुना करो, तो 16 भाई 3 से 316 को 3 से गुना करेंगे तो 3 का 900 और 16 3 48, 948, तो आंसर आएगा मेरे बच्चे 948 64, 948 64। भाई कत्ती ठंड पाओ मैं समझाऊंगा।
मैं कहूँ 215 का वर्ग बताओ, या पहले छोटे पे बताता हूँ, 207 का वर्ग बताओ। तो बेटा ये बताओ 200 से कितना ज़्यादा? भाई आप बेस अपने मन में सौ, दो सौ ले रहे हैं, 200 से 7 ज़्यादा, 7 का वर्ग उनचास, बहुत बढ़िया, 7 का वर्ग मेरे बच्चे उनचास। अब अब सर ये बताओ अगर 7 का वर्ग उनचास है तो 200 से कितना ज़्यादा है? 7 ज़्यादा है, तो 200 में अपनी तरफ से 7 का डबल जोड़ो, 14, 14, तो टोटल आया मेरे प्यारे बच्चों 214। अब मेरे बच्चों आप एक्चुअल में बेस लेते कितना थे? 100, अब कितना ले रहे हैं? 200, तो क्या हो गया? डबल हो गया सर। अगर डबल हो गया तो इसे 2 से गुना करो, तो चौदह दूनी अट्ठाईस, दो दूनी चार, चार सौ अट्ठाईस, four twenty eight four nine, हाँ है ना मेरे बच्चों। अगर मैं आपसे कहूं 211 का वर्ग बताओ, तो आप ये देखिए 200 से कितना ज्यादा है? 11, 11 का वर्ग 121, 121, दो ही अंकों में हासिल कितनी आ गई? 1। अब मेरे बच्चे 200 में 11 जोड़ दो, या 11 का डबल, भाई 11 ज्यादा 11 का डबल यानी 22 जोड़ दो, तो ये आया मेरे बच्चे 222। अब है क्या कि आप बेस ले रहे हो 200, जबकि एक्चुअल में एक कहानी थी 100 पे, तो 100 का कितना गुना है मेरे बच्चे? ये 2 गुना, तो इसका आपको डबल करना पड़ेगा, और इसका डबल करोगे तो आएगा 444, लेकिन एक हासिल थी तो 444 और एक 445। धीरे धीरे कति क्लियर करेंगे, आराम से शांति से समझो मेरे बच्चे। मैं आपको कहूं 213 का वर्ग बताओ भाई, तो आप क्या कहेंगे सर 200 से कितना ज्यादा? 13, 13 का वर्ग 169, लेकिन सिर्फ 69 लिखो, 1 कैरी फॉरवर्ड कर देना। अब 200 था ही, 13 का डबल 26, तो सर 226। अब मेरे बच्चों बेस होना चाहिए था 100, ले रहे हो 200, तो क्या CALCULATION बैठा दिया आपने? 2 गुना। सर ये क्या पेपर में लिख के करना पड़ेगा? नहीं रे मूर्ख, अभी तो करना सीख रहे हैं, अभी तो टाइम लगेगा। 2, तो मेरे बच्चे इसे डबल करो तो 226 का 2 गुना होगा 452, और 452 में एक जोड़ा 453, तो आंसर आया 45369, 45369 मेरे बच्चे, 45369। क्या आप सहमत हैं मेरी इस बात से मेरे बच्चों? क्या आपको पल्ले पड़ रही बात है? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। और बताओ 219 का वर्ग बताओ। आप कहेंगे सर 200 से कितना ज्यादा? 19 ज्यादा। 19 का वर्ग होता है 361, 361, तो सिर्फ 61 लिखेंगे, 3 कैरी फॉरवर्ड करना है। अब 200 जमा कितना ज्यादा था? 19, 19 का डबल करेंगे 38, तो ऐड करेंगे मेरे बच्चे 238।
अब आप सिर्फ ये सोचिए कि बेस लिया आपने 200 है, जबकि होना चाहिए था 100, तो 100 से 200 कितना गया, दो गुना गया। बहुत बढ़िया। तो सर इसका दो गुना करो, तो 238 का दो गुना करोगे और फिर तीन जोड़ना है क्योंकि कैरी फॉरवर्ड था। तो देखिए मेरे बच्चे, अब अगर बड़ी संख्या हो मल्टीप्लाई तो ऐसे करो, टू एट जा सिक्सटीन, दो अठे सोलह, सोलह और तीन उन्नीस, नौ हंसे ले, दो तीन छह और एक सात, दो दूनी चार। हाँ जी, नहीं तो 238 का डबल होना है 476, थ्री कैरी फॉरवर्ड वाला 479 मेरा आंसर आ जाए। और बताओ भाई, 215 बताओ, 215 का वर्ग बताइए क्या होगा। तो आप कहेंगे सर कितना ज्यादा है 200 से मेरे भाई, 15 ज्यादा, तो 15 का वर्ग 225, सिर्फ 25 लिखेंगे, दो कैरी फॉरवर्ड कर देंगे। अब 15 का डबल 30, तो ये आया 230, मतलब 200 जमा 30। अभी एक एक स्टेप समझाना इसलिए लिख रहा हूं 230। बहुत सुंदर। हमने बेस लिया क्या है 100, और हो क्या रखा है इसमें 200, तो कितना गुना है दो गुना, तो इसका डबल करो, 230 का डबल होगा 460 और दो ये चार सौ बासठ, ये मेरा आंसर आ गया। हाँ है ना। 222 का वर्ग बताओ मेरे बच्चों, देखते हैं कौन बच्चा सबसे पहले बताएगा। 222 का स्क्वायर, तो आप कहेंगे देखो सर ये 200 से कितना ज्यादा 22, 22 का वर्ग होता है चार सौ चौरासी, चार सौ चौरासी में लिखेंगे आठ चार, चार आ गई मेरी। हाँ सर बहुत बढ़िया। अब सर 200 से कितना ज्यादा था 22, 22 का डबल 44, तो यह आया 244, 244 बेस क्या लिया 200 होना चाहिए 100, डबल लिया आपने तो 2 से गुना, तो यह आएगा 488 और 4 ये तो चार सौ बानवे, चार सौ बानवे चौरासी मेरे बच्चे मेरा आंसर। मेरे भाई मेरा उद्देश्य सिर्फ एक ये है कि मैं ये देखना चाहता हूं कि आप क्या CALCULATION वर्बली कर पा रहे हैं। अगर कर पा रहे हैं तो बताएं। दो सौ टू वन फोर का स्क्वायर, देखता हूं कौन बच्चा सबसे पहले कमेंट करता आंसर बिना आप कॉपी पेन यूज करें। लगाइए दिमाग।
टन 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 बताओ मेरे भाई, बताओ। बहुत बढ़िया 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 बढ़िया। अमन, सबसे पहले आंसर दिया अमन ने। देखिए मेरे बच्चे, 200 से कितना ज़्यादा, भाई वेट नहीं करेंगे, 200 से कितना ज़्यादा 14, 14 का वर्ग होता है 196, तो सिर्फ 96 लिखिए, 1 कैरी फॉरवर्ड करिए। अब 200 में 14 का डबल जोड़ोगे तो 28, 228, तो यह है 456 और एक ये वाला 457। जब आपकी ये CALCULATION वर्बली हो जाए तो समझो आप ठीक डायरेक्शन में गए। मेरे बच्चों मैं आपसे कहूं कि भाई मुझे बताओ 315 का वर्ग बताओ क्या होगा, तो आप ये कहेंगे sir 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 300 से कितना ज़्यादा 15, 300 से कितना ज़्यादा 15, 15 का वर्ग मेरे बच्चे 225 होता है, लेकिन आपने लिखना है दो ही डिजिट 25, दो बच गया। बहुत बढ़िया। अब भाई 15 का डबल करोगे कितना आएगा 30, तो 300 में 30 जोड़ोगे 330 आएगा। अब आपने बेस क्या लिया है 300, होना क्या चाहिए 100, तो 100 से कितना गुना लिया है 3 गुना, तो इधर 3 से गुना करना होगा, तो ये आएगा 990, तैंतीस तीन निन्यानवे, नौ सौ नब्बे और दो नौ सौ बानवे। ये मेरे बच्चे मेरा आंसर आएगा नौ सौ बानवे पच्चीस मेरा आंसर आएगा। घबराना ही नहीं है। ये बताओ भाई, देखता हूं कौन सबसे पहले बताएगा। बताओ भाई कौन सबसे पहले बताएगा। 416 का वर्ग मेरे प्यारे बच्चों, 416 को हम लिख लेते हैं 400 जमा 16, तो 16 का वर्ग होता है 256, तो 56, तू कहाँ नाराज हो गया भैया, 56, दो हासिल आ गई मेरे बच्चे, दो कैरी फॉरवर्ड करना है। अब 400, 16 का डबल 32, ठीक है जी, 432। अब दिक्कत ये है कि मैंने बेस लेना था 100, लेकिन मैं ले चुका हूं 400, तो कितना गुना ले गया मेरे बच्चों, 4 गुना, तो इसका 4 गुना करेंगे। इसका क्या करेंगे मेरे बच्चे, 4 गुना करना पड़ेगा आपको बेस का भी। तो देखो, और फिर दो ऐड भी करना, तो यहीं करो, 4 दूनी 8, 8 और 2 10, हासिल 1, 4 तीन 12 और 1 हासिल 13, 4 चौक 16 और 1 17, तो आंसर आएगा सत्रह तीस छप्पन, one seven three zero five six. बोलो भाई हाँ या ना? आइए आगे। मैं आपसे कहूं कि भैया 523 का वर्ग थोड़ा टफ है पर बताइए मेरे भाई, मैं देखना चाहता हूं कितने बच्चे आंसर दे पाएंगे। 523 का वर्ग वर्बली। देखिए इन्हीं सवालों को मैं और तरीकों से भी समझाऊंगा, चिंता की बात नहीं है, लेकिन अभी आप आंसर करिए जो तरीका सिखा रहा हूं इसी पे। तो आप कहेंगे सर 520 ले लेते हैं मन ही मन में, 500 से कितना ज्यादा है सर ये 23 ज्यादा है, 23 का वर्ग करेंगे पाँच सौ उनतीस आता है, पाँच सौ उनतीस को सिर्फ दो नौ लिखेंगे भाई, एक से 25 तक याद कर लीजिए, है ना, पांच हासिल आई। अब मेरे बच्चे सर अब ये बताओ 23 का डबल 46, तो सर ये आया 546। अब सर जी ये बताओ कि बेस कितना होना चाहिए, 100 है कितना 500, कितना गुना 5 गुना, 5 गुना करेंगे तो पांच छिंग तीस, तीस और पांच पैंतीस, हासिल तीन, पांच चौक बीस और तीन तेईस, हासिल दो, पांच पांच पच्चीस और दो सत्ताईस। तो आंसर आया मेरे बच्चे सत्ताईस पैंतीस उनतीस, सत्ताईस पैंतीस उनतीस। मेरे बच्चों मेरा आंसर आया सत्ताईस पैंतीस उनतीस, हाँ है ना। चलिए यार उत्तर ही बताना है ना, तो थोड़ा फास्ट बताइएगा। 805 का वर्ग, भाई यूट्यूब के इतिहास में सबसे फास्ट CALCULATION आप सीख रहे हैं। बताइए मेरे बच्चे 805 का वर्ग कैसे निकाला जाए। एनर्जी लाओ भाई, 5 का वर्ग हुआ 25, हासिल कोई है ये नहीं भैया। अब 800 बेस ले लिए हो तो 5 का डबल करोगे 10, 810। ये लिखना नहीं है, सिर्फ समझने के लिए होती हैं चीजें। अब 100 होना था बेस, आप 800 ले लिए, कितना गुना 8 गुना, तो 8 से गुना करोगे 0, आठ एकम आठ, आठ आठ चौसठ, तो मेरे बच्चे आंसर आया चौसठ अस्सी पच्चीस, चौसठ अस्सी पच्चीस, six four eight zero two five, six four eight zero two five, six four eight zero two five मेरा आंसर आया। क्या आप सहमत है? आइए मेरे बच्चे अब बताना ही है 909 का स्क्वायर, देखते हैं कौन बताएगा। तरीका वही है, आपको बस ये देखना बेस क्या लेना है सर जी 900, तो ये बताओ 9 ज्यादा है तो 9 का वर्ग इक्यासी, दो डिजिट में। अब 9 का कर दो डबल, कितना हुआ सर 18, तो ये हो गया 918। अब सर होना चाहिए बेस 100, आप 900 ले रहे हो 9 गुना, तो इसका 9 गुना करना है, हाँ है ना। यहां कैरी फॉरवर्ड कुछ है ही नहीं, सीधा गुना करो, नौ अट्ठे बहत्तर हासिल सात, नौ एकम नौ, मतलब नौ अट्ठे बहत्तर दो हासिल सात, नौ एकम नौ और सात सोलह, और नौ निम इक्यासी और एक बयासी, तो आंसर आएगा बयासी बासठ इक्यासी। मित्रों बयासी बासठ इक्यासी मेरा सही आंसर है, हाँ है ना। एक दो गलत कराए हैं वो बताने क्या गलत करा रहा हूं, CALCULATION में कहीं मिस्टेक कर रहा हूं, सब कुछ बोलना है, खटाखट करना है ताकत से। अब मेरे बच्चों कहानी को उल्टा लेके चलते हैं कि सर आपने कहा कि भाई 207 का वर्ग निकालो, तो सर आपने कहा कि भाई 7 का वर्ग उनचास कर दो, 200 से 7 ज्यादा तो 214 हो गया।
ये 200 से सात ज्यादा, सात का डबल चौदह, दो सौ चौदह हो गया। अब सर बेस 200 है यानी 100 से डबल है तो 200, तो ये आएगा 428, बिल्कुल ठीक है। लेकिन सर कहानी उल्टी हो, 200 से कम कर दें तो एक सौ तिरानवे करें तो, अब बताओ इसका, अब बताओ तो जाने। तो आप कहोगे सर बताओ तो जाने का क्या मतलब है, 200 ले लो ना बेस, 200 से कितना कम है 7, 7 का और कितना हुआ सर उनचास, 7 का और कितना हुआ उनचास, हाँ जी बिल्कुल ठीक है। अब सर ये बताओ कि 7 का डबल क्या होगा, क्योंकि 7 कम था तो 7 का डबल कितना हुआ 14, 200 में से 14 हटाओगे तो ये आएगा 186। भाई CALCULATION एक ऐसी चीज है जो एक दिन में सही नहीं होगी, धीरे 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 कैलकुलेट करते करते समझ जाओगे। बहुतों को 200 में 14 घटाने में भी दिक्कत होगी, लेकिन ये विश्वास मानो ये बहुत बहुत है और आप बहुत जल्दी तैयार हो जाएंगे क्योंकि आपने सीखना स्टार्ट कर दिया। बेवकूफ तो वो हैं जिन्होंने चलना ही शुरू नहीं किया। आप चले हैं तो नेचुरल है, गिरेंगे भी, फिर उठेंगे, फिर गिरेंगे, फिर उठेंगे, फिर एक दिन चलना सीख जाएंगे। आई तो मेरे भाई इस बार बेस 200 ले लिया, तो जो हम लेते हैं एक्चुअल में वो 100 लेते हैं, तो 100 का कितना ले लिया 2 गुना, तो इसका डबल कर दो, तो भैया दो छः के बारह, दो अठे सोलह और एक सत्रह, दो एकम दो एक तीन सौ बहत्तर, तो आंसर होगा तीन सौ बहत्तर उनचास, तीन सौ बहत्तर उनचास मेरे भाइयों आंसर हो गया। कह दूं तुम्हें या चुप रहूं, दिल में मेरे आज क्या है पूछो तो जान। बताओ मेरे भाई दो सौ पिचानवे का वर्ग क्या होगा? मेरे बच्चों ध्यान दो, ये बताओ कि बेस क्या लोगे, 300 लोगे, 300 से कितना कम ले रहे हो 5, मेरी तरह लिख के नहीं करना, आप तो समझदार है, 5 का और 25, 2 5। अब मेरे बेटा एक बात बताओ, अगर ये 5 कम है तो 5 का डबल 10, तो ये आया 290। बहुत सुंदर मेरे भाई 290। अब अब सर कहानी ये है, 290 आया, कहानी ये है कि 290 जो है बेस 100 लेते तब तो ठीक था, 300 लिए हैं तो 3 गुना है, तो 3 गुना बैठाना होगा, तो उनतीस तीन होता है सत्तासी, बहुतों को याद नहीं होगा तो गुना करो, तो 870 25 मेरा आंसर है। सर मैं अगर आपको कह दूं कि 892 इसका वर्ग बताओ, तो बताओ भाई, कमेंट करो, आग लगा दो दुनिया में, कमेंट करो यहां पर। <laughs> एजाज वालेकुम अस्सलाम मियाँ, क्या हाल है? आओ मेरे बच्चों, क्या करें भाई? बेस क्या है? 900। 900 से कितना कम है मेरे बच्चे? 8। 8 का वर्ग चौसठ, 8 का डबल करोगे 16 घटेगा, गलती मत करना। 900 में से 16 घटाएंगे तो बचेगा 886, नहीं बे चौरासी, 884। आपने कहा बिल्कुल ठीक है। किसी भाई को दिक्कत है यहां तक? नहीं। अब मेरे बच्चों ये बताओ, बेस 100 लेना था, आप ले चुके हो 900, तो क्या तहलका मचा दिया सर? 9 कर दिया। तो भाई 9 से गुना करना होगा, मुझे भी नहीं आती इसकी गुना डायरेक्ट, तो सीधा लिखे नौ चौक छत्तीस, नौ आठ बहत्तर और तीन पिचहत्तर, नौ आठ बहत्तर और सात सेवेंटी नाइन। तो आंसर आएगा seven nine five double six four, seven nine five double six four. क्या आप मेरी बात से सहमत हैं या नहीं है? समझ गए? चलो एक और बताओ। कह दूं तुम्हें या तुम ना हो दिल में मेरे आज क्या है। बताओ भाई, 582 का वर्ग क्या होगा? बताओ मेरे बच्चे, पूरी ताकत के साथ जल्दी जल्दी से कैलकुलेट करो। यूट्यूब पे पढ़ने का फायदा तभी है जब आप पार्टिसिपेट करें, वरना तो हजारों लाइव है यूं ही रहेंगे, फायदा क्या। मेक it participatable. देखिए भाई, बेस क्या ले रहे हो मेरे बच्चों? 600। 600 से कितना कम है सर? 18 कम है सर, 18 कम है सर, 18 कम। 18 का वर्ग होता है 324। सिर्फ दो चार लिखो, तीन हासिल लिख दो। बहुत बढ़िया, तीन हासिल लिख दो। फिर सर, सर 18 का डबल होता है 36, तो घटाएंगे तो 564। धीरे धीरे बात समझ में आएगी। बेस क्या लियो? 600। कितना गुना? 6 गुना। तो अब 6 से गुना करना है, जो रिजल्ट है उसमें 3 जोड़ के लिखना है। तो सीधा करो, 6 चौक 24, 24 और 3 27, हासिल 2, 6 चिंग 36 और 2 38, हासिल 3, 6 5 30 और 3 33। तो मेरे प्यारे बच्चों आंसर आया तीन सौ अड़तीस सात सौ चौबीस, तीन सौ अड़तीस सात सौ चौबीस, तीन सौ अड़तीस सात सौ चौबीस मेरे बच्चे, तीन सौ अड़तीस सात सौ चौबीस। क्या आप सहमत हैं? हम मेरे बच्चों कहानी को उलट पुलट करते हैं। सर अगर हम आपको ये कहें कि 57 का वर्ग बताओ तो आप बेस क्या लोगे? तो सर एक बात ध्यान रखना, अब आप फंस जाओगे। अगर बेस 100 लोगे तो 100 से कितना कम है ये? 43। 43 का वर्ग तो आप मना किए, आप कहें कि 1 से 25 तक के वर्ग याद करो, तो फिर यहां 43 का कहां से याद करें? तो देखिए यार, यहां पे बेस 50 ले लो, यहां बेस 50 ले लो, तरीका वही भाई, सात पचास से कितना ज्यादा सात, सात का वर्ग उनचास, बहुत सुंदर, लेकिन दो ही अंकों में लिखना। फिर सर फिर पचास में सात का डबल जोड़ो चौदह, यह आया चौसठ। सर यहां लिख दो चौसठ, लेकिन ऐसा तो हम तब करते थे सर जब बेस सौ लेते थे, अब लिए पचास, तो नियम अभी भी वही है। ये देखो कि जो बेस लिए हैं वो ओरिजिनल हंड्रेड का कितना है, तो आधा है। तो मेरे बच्चे इसका मतलब पचास लोगे तो इसे एक बटे दो से गुना करना पड़ेगा, तो गुना करोगे तो बत्तीस आंसर आएगा, तो आंसर होगा बत्तीस उनचास। इसे दस सेकंड के लिए पी लो, गुट गुट करके पी लो। आइए उनसठ का वर्ग बताइए भाई, बीस ले लेते हैं पचास, पचास से कितना ज्यादा मेरे बच्चे नौ, नौ का वर्ग इक्यासी, दो अंक, <coughs> नौ का वर्ग इक्यासी, दो अंक। अब अब नौ का डबल करोगे मेरे बच्चे अट्ठारह, बहुत बढ़िया सेट है। पचास में अठारह जोड़ा अड़सठ, ये भी बात ठीक है। लेकिन सर समस्या ये है, हम तो बेस पचास लें जबकि लेते सौ हैं, तो पचास सौ का कितना गुना है? अब हर बार लिखोगे थोड़ी, मन में आना चाहिए एक बटे दो गुना, तो सर इसका एक बटे दो गुना करो, दो से काटोगे चौंतीस, यहां लिखोगे thirty four eighty one, thirty four eighty one मेरे बच्चे आंसर। जल्दी से एक बार यस या नो करो, कितने बच्चे समझ गए? जिनको आ गया समझ वो यस सर लिखो, जिनको नहीं आया वो नो सर लिखो। और बताएंगे यार ये दुनिया। बताओ भैया इकसठ का वर्ग, तो बताओ बेटे पचास अगर बीस ले लें तो पचास से कितना ज्यादा, ग्यारह ज्यादा, ग्यारह का वर्ग एक सौ इक्कीस, लेकिन दो ही अंकों में लिखना होता है, दो एक, एक मेरे बेटे हासिल आ गई, एक मेरे दोस्तों हासिल आ गई, एक मेरे बच्चों हासिल आ गई, बहुत बढ़िया। अब अब सर कितना ज्यादा था, ग्यारह, ग्यारह का डबल बाईस, पचास में बाईस जोड़ा मेरे बच्चे बहत्तर। ध्यान रहे आपको आधा करना होगा, क्यों? क्योंकि पचास बेस लिया, आधा करेंगे छत्तीस, छत्तीस में एक ऐड करेंगे सैंतीस, मेरे बच्चों आंसर आएगा सैंतीस इक्कीस, आंसर आ जाएगा मेरे बच्चों सैंतीस इक्कीस। बहुत बेहतरीन टॉप हम टॉप सवाल है। आइए मेरे को बताओ पैंसठ का वर्ग, तो भाई ये बताओ पचास से कितना ज्यादा, पंद्रह, पंद्रह का वर्ग दो सौ पच्चीस। देखिए कोई भी चीज बिना प्रैक्टिस नहीं आती, दो सौ पच्चीस में दो पांच हासिल दो लिख दो, CALCULATION मिस्टेक के लिए सॉरी। आइए अब मेरे बच्चे बताओ पचास से कितना ज्यादा है, पंद्रह, पंद्रह का डबल करोगे तीस, भाई पचास, पचास से पंद्रह ज्यादा, पंद्रह का डबल तीस, अस्सी आया। अस्सी का आधा करना होगा। क्यों करना होगा? क्योंकि बेस आधा लिए हो आप असलियत में, लेना होता था सौ, आप लिए हैं पचास, तो आनी आधा करना होगा। तो भैया अस्सी का आधा चालीस, चालीस और दो बयालीस, आंसर होगा बयालीस पच्चीस। क्या आप सहमत हैं मित्र? क्या आप सच में इस बात से सहमत हैं या नहीं है? हाँ या ना? आइए अब भैया बताइए अड़सठ का वर्ग क्या होगा? देखता हूं कौन पहले देगा। इसी तरीके से आइए मेरे भाई, ये बताओ मेरे दोस्त, पचास से कितना ज्यादा? अट्ठारह, अट्ठारह का वर्ग तीन सौ चौबीस, दो चार लिखोगे तीन हासिल लिख दो। अब भैया पचास में अट्ठारह ज्यादा तो अट्ठारह का डबल छत्तीस, पचास और छत्तीस छियासी, लेकिन मेरे भाई आधा करना पड़ेगा, कहा है कि बेस आधा लियो, तो छियासी का मेरे प्यारे बच्चों आधा करोगे तो आएगा तैंतालीस, तैंतालीस और तीन छियालीस, तो आंसर होगा मेरे प्यारे बच्चों छियालीस चौबीस, four six two four, four six two four मेरे नन्हे मुन्ने बच्चों आंसर होगा फोर सिक्स टू फोर। अब सर ये बात तो आपकी पल्ले पड़ गई, लेकिन सर ये बताओ इसका वर्ग क्या होगा? सर यहाँ दो सौ नहीं ले सकते, लेकिन बेस डेढ़ सौ ले सकते हैं। ले लो सर, डेढ़ सौ में कोई दिक्कत है नहीं। कितना ज़्यादा है? डेढ़ सौ से आठ ज़्यादा, आठ का वर्ग सर चौंसठ, दो ही अंकों में लिख दिए सिक्स फोर, आठ का वर्ग सर चौंसठ, हाँ जी डेढ़ सौ से आठ ज़्यादा, आठ का वर्ग चौंसठ। अब मेरे बच्चों ये बताओ, आठ का वर्ग चौंसठ कर दिया, तो अब मैं ये कह रहा हूं कि आठ का डबल करेंगे सोलह, एक सौ पचास में सोलह जोड़ेंगे एक सौ छियासठ। लेकिन मुझे एक बात बताओ, हम बेस एक्चुअल में लेते क्या है? हंड्रेड, ले क्या रहे हैं? डेढ़ सौ, तो तीन बटे दो गुना, तो यानी जो भी हमारी वैल्यू है उसका एक्चुअल में तीन बटे दो गुना लेना। दो आठे सोलह, दो तिया छः, तीन तिया नौ, तीन आठे चौबीस, दो सौ उनचास। तो यहाँ लिखेंगे मेरे प्यारे बच्चों two forty nine, two forty nine six four मेरा आंसर है, two forty nine six four मेरे बच्चे मेरा आंसर है। क्या आप सहमत हैं? अरे हाँ है ना मेरे भाई, क्या आप सहमत हैं या नहीं है? पक्की बात है, बहुत बढ़िया। आइए मैं ले रहा हूं भाई टू सिक्सटी वन, इसका स्क्वायर बताओ। देखिए यार, स्क्वायर निकालने की तीन तरकीबें बताई हैं। पहली तरकीब पे चर्चा चल रही है, फिर एक स्टैंडर्ड फार्मूला बताऊंगा जो हर एक में लगेगा, और फिर एक लॉजिकल होगा जो किसी भी स्क्वायर को एक सेकंड में ब्रेक कर देगा, है ना। तो स्टेप बाय स्टेप चलोगे तो पल्ले पड़ेगा, मजा भी आएगा। देखिए यार, बेस आपको यहां ढाई सौ लेना पड़ेगा। देखिए कुछ कुछ तो बातें अब पल्ले पड़ी होंगी, पहले से अब समझ का स्तर बढ़ा होगा।
तो भैया ढाई सौ से ग्यारह ज़्यादा ग्यारह ज़्यादा ग्यारह ज़्यादा का एक सौ इक्कीस हुआ, एक सौ इक्कीस में दो एक एक हासिल आ गए। अब भैया ग्यारह का डबल बाईस जोड़ दो तो दो सौ पचास में बाईस जोड़ा दो सौ बहत्तर आया। दो सौ बहत्तर में अब मेरे लिए दिक्कत ये है कि मैंने बेस लिया ढाई सौ, जबकि बेस होना चाहिए सौ। तो सर क्या सेटिंग हुई? सर पाँच बटे दो गुना ले रहे हो, तो जो भी उत्तर आएगा उसका पाँच बटे दो गुना करना होगा। आप कहोगे सर ये कुछ बड़ा नहीं लग रहा। हाँ यार बड़ा लग रहा, लेकिन भाई दिक्कत तो यही है कि थोड़ी देर पेशेंस रख के समझ लो, है ना। दूसरा तरीका बताना है, वहां बहुत छोटे में समझा दूंगा, लेकिन यकीन तो करो, पेशेंस तो रखो। तो देखो छत्तीस पाँच एक सौ अस्सी, ये हो जाएगा, या गुना करो पाँच छह तीस और एक इकतीस, पाँच तीन पंद्रह और तीन अट्ठारह, पाँच एकम पाँच और एक छः, छः सौ इक्यासी इक्कीस answer. Six eight one two one मेरा answer, six eight one two one मेरा answer, six eight one two one मेरा आंसर। तो जिंदगी बताओ भाई, बताओ मेरे भाई। अरे ये तो पाँच सौ चार तो ज़्यादा ही नज़दीक दे दिया मैंने भाई तुम्हें, पाँच सौ चौवन लिख रहा हूँ। बताओ मेरे भाई इसका आंसर। तो मेरे बच्चों ये बताओ ये 550 के नज़दीक है या 500 के नज़दीक है या 600 के? नहीं सर 550 के नज़दीक है, लेकिन सर इससे लेंदी आ रहा, कोई दिक्कत नहीं, घबरा क्यों रहा है, मैं हूं ना जिंदा। ये बताओ कितना ज्यादा, चार, चार का वर्ग सोलह, एक छह लिख दिया। अब चार ज्यादा था 550 से, तो उसमें चार का डबल आठ, तो ये आया पाँच सौ अट्ठावन। अब मेरे बच्चों ये बताओ 550 बेस जो था, 550 जो बेस था वो लिया आपने, जबकि होना चाहिए था सौ, तो पाँच दूनी दस, पाँच ग्यारह पचपन, ग्यारह बटे दो, तो मेरे भाई से ग्यारह बटे दो गुना करना पड़ेगा। दो से काटेंगे, दो दूनी चार, दो सात चौदह, दो नीम अठारह। देखिए यार मैं आपको मीठा मीठा लड्डू नहीं खिलाना चाहता, मैं आपको मीठे के साथ धीरे धीरे कड़वी डोज भी देना चाहता हूं। इसलिए कड़वी के लिए भी तैयार रहिए, मीठे के लिए भी तैयार रहिए, तभी तो सिलेक्शन होगा। डेमो का मतलब ये नहीं ना कि आसान आसान चीजें बताई जाए, डेमो का मतलब है असलियत बताई जाए जो पढ़ना है। देखो 11 से गुना करोगे, अच्छा 11 से किसी भी नंबर को मल्टीप्लिकेशन का एक तरीका होता है, बता देता हूं। जैसे इसे 11 से गुना करना है तो पहले 9 लिखो, फिर 9 और 7 16, पहले दोनों को जोड़ो, हासिल एक, फिर 7 और 2 9, हासिल 9 में एक जोड़ा 10, एक रहेगी, 2 और एक 3। जैसे मान लीजिए मैंने लिखा पाँच छः सात आठ, इसे 11 से मल्टीप्लाई करो तो पहले क्या करो 8 लिखो, फिर 8 और 7 को जोड़ो 15, 15 का 5 हासिल 1, फिर 7 और 6 जोड़ो 13, 13 और 1 14 हासिल 1, 6 और 5 11 और 1 12 हासिल 1, 5 और 1 6। ये मेरा आंसर है। मेरे भाई मैं आपको कहूं 2 3 4 5 6, सात गुना ग्यारह, बताओ क्या है। तो पहले सात, सॉरी गलत लिखो रहा हूँ, पहले सिर्फ सात लिखो, फिर सात और छः तेरह का तीन हासिल एक, छः और पाँच ग्यारह और एक बारह हासिल एक, पाँच और चार नौ और एक दस, चार तीन सात और एक आठ, तीन और दो पाँच और फिर भैया दो। ये मेरा आंसर होगा। ऐसे ही मेरे भाई जब यहाँ ग्यारह से गुना करेंगे तो पहले लिखेंगे नौ, फिर नौ और सात सोलह हासिल एक, सात और दो नौ और एक हासिल दस, दो और एक हासिल आई तीन, तो आंसर आएगा तीन तीन जीरो छः नौ एक छः, three zero six nine one six, ये मेरा आंसर होगा। अब मेरे बच्चों और आगे बढ़ते हैं। देखिए यार CALCULATION से बोर नहीं होना, कुछ हो जाए कमेंट करते रहो, चीर फाड़ करते रहो कमेंटों पे। आओ भाई देखिए मेरे बच्चे, अब मैं आपको कह रहा हूं कि भाई आपको मैंने कहा कि भाई तिरपन का वर्ग बताओ, तो आपने कहा देखो सर बड़ा सिंपल है, पचास बीस ले लो, पचास से कितना ज्यादा तीन, तीन का वर्ग हुआ नौ, लेकिन दो अंकों में लिखेंगे जीरो नौ। अब जितना ज्यादा था उसका डबल करो, पचास में तीन का डबल छह जोड़ा, तीन का डबल छह, छप्पन आया, छप्पन का आधा कर दो, अट्ठाईस आंसर, टू एट जीरो नाइन। ऐसा क्यों किया सर? ऐसा इसलिए किया क्योंकि बेस पचास लिया, जबकि होता सौ है तो सौ से ही आधा है, इसलिए आधा किया सर। ठीक है, लेकिन यही कहानी मैं उल्टी कर लूं, इसमें पचास से तीन ज्यादा था, मैं पचास से तीन कम ले लूं, सैंतालीस ले लूं, फिर तो भी तरीका यही होगा सर। पचास बीस ले लेते, पचास से कितना ज्यादा ना, पचास से कितना कम तीन, तीन का वर्ग सर नौ, लेकिन दो अंकों में लिखेंगे जीरो नाइन, जीरो नाइन मेरे बच्चे, हाँ है ना, करेक्ट है। अब अब सर ये बताओ जीरो नाइन आ गया, आपकी बात समझ में आ गई। अब ये पचास से कितना कम था तीन, तीन का डबल करेंगे मेरे भाई छह, पचास में से छह गया चवालीस। लेकिन ये ध्यान देना कि हमारा बेस था हंड्रेड, ले रहे हैं पचास, तो काटा तो वन बाई टू, तो इसका वन बाई टू करेंगे मेरे बच्चों तो ये आएगा बाईस, तो आंसर आएगा बाईस जीरो नौ। आंसर होगा मेरे भाई बाईस जीरो नौ। सहमत है या नहीं है? बोलो हाँ या ना। अरे बोलो भाई, कुछ तो कह दो, कह दो तुम्हें तो बयालीस का वर्ग बताओ तो भाई पचास से कितना कम है आठ, आठ का वर्ग चौसठ छह चार, बहुत सुंदर। फिर अब आठ का कर दो डबल, आठ का डबल करोगे क्या आएगा सोलह, पचास में से सोलह घटाओगे भाई आएगा चौंतीस, और चौंतीस का करना होगा आधा, आधा क्यों करना होगा क्योंकि बेस पचास लिया तो आधा सत्रह, सत्रह सौ चौसठ आंसर हो गया। हाँ जी, यानी आपको एक ही काम करना पड़ेगा कि जो भी आप बेस ले रहे हैं उससे छोटा है तो डबल करके घटाओ, बड़ा है तो डबल करके जोड़ो, फिर हंड्रेड से वो देखो जो बेस आपने लिया वो कितने गुना है, उससे आंसर को मल्टीप्लाई करो, आपका आंसर आएगा। देखिए मेरे दोस्त, मैं अगर आपको ये कहूं कि भैया बताओ तीन सौ नौ का वर्ग बताओ, तो आप ये देखना कि बेस है तीन सौ, अब नौ ज्यादा था तो नौ का वर्ग इक्यासी, दो ही अंकों में लेना था। अगर दो से कम में बन रहा है तो जीरो लगा के सेट करो, दो से ज्यादा में बन रहा है तो भैया फिर क्या करें सर, दो से ज्यादा में बन रहा है सर, फिर एक ही तरीका है क्या कि एक कैरी फॉरवर्ड कर लो, मतलब दो ही डिजिट लिख के बाकी कैरी फॉरवर्ड कर लो। अब नौ का डबल अट्ठारह, तीन सौ में से अट्ठारह घटाओ, ये आया दो सौ बयासी। फिर फिर ये देखो ये सौ से कितना गुना है, तो ये सर तीन गुना है, तो सर इसे तीन गुना करें, तीन दूनी छह, तीन आठ चौबीस, तीन दूनी छह और दो आठ, आठ सौ छियालीस, तो आठ सौ छियालीस यहां लगा दें, आठ सौ छियालीस इक्यासी। अब मेरे दोस्तों कुल मिला के मतलब ये है कि मैंने आपको पहली टाइप पूरी तरह क्लियर करा दी है और मैं ये उम्मीद करता हूं कि पहली चीज आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गई हो कि बेस हंड्रेड लेके कैसे करें। अभी मैं आगे भी करा रहा हूं। मेरे प्यारे बच्चों, बिना प्रैक्टिस के CALCULATION नहीं होगी। प्रैक्टिस कैसे करें, तो प्रैक्टिस की सीट आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। मेरे प्यारे बच्चों, लगातार प्रयास करना है इसकी प्रैक्टिस की, क्योंकि जितना प्रैक्टिस करोगे ना उतना बेहतर तरीके से सीखोगे। अगर प्रैक्टिस नहीं करोगे तो सीखोगे जीवन में कभी भी नहीं। अब मैं आपको सिखाता हूं दूसरा तरीका, that is logical. अब मेरे भाई हम करते हैं क्या, मैंने बेस हंड्रेड लेके सारा समझा दिया। अब मेरे प्यारे बच्चों करता हूं लॉजिकल। देखिए स्क्वायर निकालने के कुछ लॉजिक है, उन लॉजिक को अगर आप याद कर सके तो याद रखिएगा, बहुत काम के लॉजिक है, छोटी छोटी चीजें बड़ी काम आएंगी। देखिए यार मेरे बच्चों, ये बताओ कि ग्यारह का वर्ग क्या होता है, तो आप कहेंगे एक सौ इक्कीस होता है। हर जगह नहीं लगेंगे, जो कह रहा हूं सिर्फ उसमें। देखिए यार, CALCULATION एक ट्रिक बेस्ड चीजें हैं। ट्रिक जो होती है एक छोटे से लिमिटेड से पोर्शन पे लगती है। हमें सारी चीजें सीखनी क्योंकि इन्हीं के आधार पर ही काम होना है आपका एग्जाम का। आप ये बताओ पहले मुझे मेरे बच्चे, तीन का वर्ग क्या होता है? आप कहेंगे सर नौ। ठीक है जी। अब अगर मैं तैंतीस का वर्ग पूछ लूं फिर, तो सर करना यह है, देखिए ट्रिक बेस है, कोई लॉजिक नहीं इनमें वैसा, लेकिन छोटे छोटे लॉजिक है, उसी लॉजिक को ही हम ट्रिक का नाम दे रहे हैं कि तीन है तो तीन का वर्ग करके दो अंकों में लिखो जीरो नौ। अब यहां दो बार तीन है ना, तो एक बार नौ से छोटा लिखो और एक बार जीरो से बड़ा लिखो। कैसे? जैसे तीन सौ तैंतीस है, इसका वर्ग कर रहे हैं मेरे बच्चे, तो तीन का वर्ग करेंगे मेरे प्यारे बच्चों जीरो नौ। अब मेरे बच्चों यहां कितनी बार है? एक दो तीन बार, तो दो बार छोटा लिखो और दो बार बड़ा लिखो।
मेरे बच्चों तीन का वर्ग करो, जीरो नौ, एक दो तीन चार, हाँ जी, तो चार बार तीन लिखें तो तीन बार नौ से छोटा लिखो, तीन बार बड़ा लिखो, हाँ है ना। मेरे बच्चों पांच बार तीन है। देखिए तरीका बहुत आसान है, छोटी छोटी याद है, अगर छोटे छोटे हिस्सा याद करोगे पेपर में डायरेक्ट भिड़ेगा, आप सोल्व कर दोगे। यहाँ तीन है, तीन का वर्ग आएगा जीरो नाइन, हाँ जी। अब यहां देखो कितनी बार है, एक दो तीन चार पांच बार, तो चार बार इससे छोटी वैल्यू लिखो और चार बार इससे बड़ी वैल्यू रखो, ये मेरा आंसर। अब आते हैं छह के वर्ग पे। छह का वर्ग होता है मेरे बच्चे छत्तीस। आपने कहा ठीक है, मैं कहूं डबल सिक्स, इसका वर्ग बताओ, तो मेरे बच्चे छह का वर्ग हुआ छत्तीस। अब यहां कितनी बार है, दो बार, तो एक बार इससे छोटा और एक बार इससे बड़ा, इसकी वैल्यू बताओ मेरे बच्चे। तो छह का वर्ग मेरे प्यारे बच्चों छत्तीस, कितनी बार लिखा है, एक दो तीन बार, कितनी बार लिखा है, तीन बार। तो मेरे बच्चे दो बार इससे छोटा लिखो और दो बार इससे बड़ा लिखो, हाँ जी। अब करते हैं चार बार छह, तो छह का वर्ग मेरे बच्चे छत्तीस, बहुत सुंदर। अब क्या करना है, एक दो तीन चार बार लिखा है, तो तीन बार छोटा लिखो मेरे बच्चे और तीन बार बड़ा लिखो, ये मेरा आंसर हो गया। याद रख पाएंगे? अब आ गया ये। अगर मेरे बच्चे नौ का वर्ग करें इक्यासी, निन्यानवे का वर्ग करें मेरे प्यारे बच्चों, तो ये बताइए नौ का वर्ग क्या हुआ, इक्यासी, कितनी बार है, दो बार, तो एक बार छोटा लिखो एक बार बड़ा लिखो। जैसे यहां छह से छोटा पांच, तीन से बड़ा चार, ऐसे ही मेरे बच्चे फोर टाइम्स नाइन लिख दो और इसका स्क्वायर पूछूं आपसे तो, तो नौ का वर्ग करोगे इक्यासी, यहां कितनी बार है, एक दो तीन चार, तो तीन बार छोटा लिखो क्योंकि चार बार है, और तीन बार बड़ा लिखो, ये मेरा आंसर हो। मेरे नन्हे मुन्ने बच्चों, अब हम इसी कोशिश पे आगे बढ़ रहे हैं। क्या हम ऐसे छोटे छोटे कुछ बुलेट पॉइंट हैं जो आपको पता होने चाहिए, जिसके आधार पर आप चीजें बहुत जल्दी जल्दी करते चले जाएंगे। ये जो लॉजिक है या ये जो ट्रिक है, ये केवल तीन, छह और नौ पे ही अप्लाई होती है, ध्यान देना, तीन, छह और नौ पे ही अप्लाई होती है। यानी ये जो प्रारूप है ये तीन, छह और नौ में ही अप्लाई होगा, हर जगह अप्लाई नहीं होगा। गलतफहमी नहीं पालनी, क्लियर है? अब आगे आते हैं मेरे बच्चे, एक का वर्क करेंगे एक, ग्यारह का वर्क करेंगे तो 121। नियम यह है कि दो बार है, एक दो बार लिखा हुआ है तो एक दो फिर वापसी आ जाइए। अगर मैं 111 का वर्ग पूछूं तो एक दो तीन, तो एक दो तीन फिर वापसी आइए दो एक। अगर मैं चार बार एक लिखूं, इसका वर्ग पूछूं तो एक दो तीन चार बार है तो एक दो तीन चार, फिर तीन दो एक, यानी जितनी बार आ रहा है उतनी गिनती ले जाइए फिर वापसी आइए। ये छोटी छोटी चीजें बता रहा हूं क्योंकि ये आपके पेपर में डायरेक्ट पूछी जानी है। अब मेरे बच्चों आगे आइए, ऐसी अनेकों अनेक छोटी चीजें आपको डिस्कस कर रहा हूं, याद रखनी है, काम आएंगे। मेरे बच्चों अगर मैं आपसे 11 का वर्ग पूछूं तो क्या होगा? 121। 101 का वर्ग पूछूं तो अब बताओ भाई, 11 का वर्ग था 121, लेकिन 101 का वर्ग पूछूं तो, तो सर ध्यान ये रखना, 11 का वर्ग 121 था तो यहां 1 0 2 0 1 आ जाएगा। 121 ही लिखा है, बस जीरो जीरो बीच में आ गया क्योंकि एक जीरो था। अगर यहां 1001 लिखूं तो, तो सर ये हो जाएगा क्या, 1 0 0 2 0 0 1, यानी है अभी भी 121 ही, है अभी भी 121 ही मेरे दोस्त, लेकिन यहां दो जीरो है तो इधर भी दो जीरो, इधर भी दो जीरो। यहां 11 का वर्ग 121 था, यहां बीच में एक जीरो डाला तो एक जीरो इधर, एक जीरो इधर। अगर मेरे नन्हे मुन्ने भाई अगर यहां तीन जीरो का वर्ग कर रहे हैं तो एक एक दो तीन, फिर माफ कर दो भाई दो, फिर तीन जीरो, फिर एक, ये मेरा आंसर हो जाएगा। छोटी छोटी बातें, पता नहीं कहां कौन सा सवाल एकदम डायरेक्ट भिड़ेगा आपको। ऐसे ही मेरे भाई मैं कह दूं तुम्हें बारह का बताओ, बारह का वर्ग बताओ, बारह का वर्ग एक सौ चवालीस। मैं कहूं आपसे एक सौ दो का वर्ग बताओ तो मेरे बच्चे एक शून्य चार शून्य चार, एक हजार दो का वर्ग बताओ तो बारह था क्योंकि लिखा तो भी बारह, बारह का वर्ग एक सौ चवालीस, यहां कितने ही जीरो मेरे बेटे, दो जीरो, तो दो जीरो यहां, दो जीरो यहां। लॉजिक समझ गए होंगे आप? लॉजिक समझे कि नहीं समझे? पेपर में कैसे हो रही कार्रवाइयां मेरे भाई? अगर मैं यहाँ एक हजार दो मतलब दस हजार दो कर दूं और इसका वर्ग कहूं तो बारह बना बारह का वर्ग एक सौ चवालीस, लेकिन यहाँ कितनी जीरो है, तीन जीरो, तो एक दो तीन, एक दो तीन। समझ में आई बात? ऐसे ही मेरे बच्चे मैं आपको कहूं तेरह का वर्ग बताओ, one six nine, one zero three का स्क्वायर बताओ, तो मेरे बच्चे वन सिक्स नाइन लिखेंगे, एक जीरो थी तो एक जीरो यहां, एक जीरो यहां। एक हजार तीन का वर्ग बताओ तो ये आएगा भैया तेरह बना तेरह का वर्ग एक सौ उनहत्तर, तो दो जीरो है, तो दो जीरो यहाँ, दो जीरो यहाँ, ये मेरा आंसर होगा। लेकिन ये भी अप्लाई केवल ग्यारह, बारह और तेरह में ही होगा। देखिए जब हम ऐसी ट्रिक सीखते हैं, देखिए बेस वाला सीखा तो वो हर जगह अप्लाई होगा, लेकिन ऐसी लॉजिकल ट्रिक सीखते हैं तो मेरे बच्चे कुछ एक जगह ही अप्लाई होती है और उन सारी जगहों को हमें याद रखना है, क्योंकि पेपर में सवाल कहां से आएगा हमको भी नहीं पता होगा, है ना। और और घबराना नहीं, बोर नहीं होना, हर एक चीज सीखनी है। मेरे बच्चे पंद्रह का वर्ग कितना होता है? आप कहेंगे दो सौ पच्चीस। पच्चीस का वर्ग कितना होता है सर? छह सौ पच्चीस। नियम क्या है सर? नियम यह है कि अगर किसी नंबर का यूनिट डिजिट फाइव है, अगर मेरे बच्चे किसी संख्या का इकाई का अंक पांच है, यूनिट डिजिट पांच है, यूनिट डिजिट पांच और आप उसका वर्ग कर रहे हैं, तो इस नंबर का वर्ग करो, पांच का वर्ग पच्चीस आया, और फिर जो यहां नंबर है इससे अगली संख्या गिनती गिनो, एक से आगे दो, तो एक दूनी दो आ गया। पांच का वर्ग किया पच्चीस, फिर दो से अगला नंबर तीन, तीन दूनी छह। मेरे बच्चों अगर मैं यहाँ पैंतीस का वर्ग पूछूं आपसे तो पांच का वर्ग क्या हुआ जी? दो पांच, बिल्कुल ठीक है, और तीन से अगला नंबर चार, तो चार तीन बारह। मेरे बच्चे पैंतालीस का वर्ग पूछे तो पांच का वर्ग पच्चीस, बहुत सुंदर, चार से अगला नंबर पांच, पांच चौक बीस पच्चीस। पचपन का पूछूं मेरे भाई तो पांच का वर्ग पच्चीस, इस पांच से अगला नंबर छह, पांच छह तीस, तीस पच्चीस। मैं आपसे पूछूं कि भैया नौ सौ पिचानवे का वर्ग बताओ, तो सर पांच का वर्ग पच्चीस, बहुत सुंदर सर। यहाँ क्या है? निन्यानवे, निन्यानवे से बड़ा नंबर सौ, तो निन्यानवे को सौ से गुना किया निन्यानवे सौ। अरे हाँ यार कुछ तो कह दो, अरे भाई कुछ तो कह दो, कहोगे कि नहीं कहोगे? अगर मैं आपसे कहूं एक हजार पांच का वर्ग बताओ तो आप क्या कहोगे? पांच का वर्ग क्या हुआ सर? पच्चीस, बचा क्या सर? सौ, सौ को से अगला नंबर एक सौ एक, एक सौ एक को सौ से गुना करोगे एक सौ एक दो जीरो, ये मेरा आंसर आ गया। मेरे भाई ये छोटी छोटी चीजें हैं जो आपको याद रखनी, इन्हीं चीजों के आधार पर ही आप कामयाबी हासिल करेंगे। तो मेरे बच्चे आज की क्लास हम यहीं रखते हैं। मुझे बहुत उम्मीद है कि आपको ये बातें समझ आई होंगी। अगर आपको समझ आई तो आप ज़बरदस्त लेवल पे कमेंट करिए, वीडियो को लाइक करिए, और फिर आपको मेरे प्यारे बच्चों कल दोबारा मिलते हैं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। साथ में मैं PRACTICE SHEET डलवा रहा हूँ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है, PRACTICE SHEET निकालनी है, सारी CALCULATION की प्रैक्टिस जल्दी जल्दी से कर लेनी है। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। Have a nice day to everyone, thank you.